अब भारतिय बजार में मुकाबला बढ़ने वाला है मुकेश अमबानी की कमपनी रिलाइंस इंडरस्ट्रीज जल्द ही इकॉमर्स सेक्टर में हाथ अजमाने उतर रही है जियो के आने से जैसे टेलीकॉम कमपनी के लिए मुश्किले खड़ी हो गई थी वैसे ही रिलाइंस का नया वेंचर Amazon और Flipkart जैसी इकॉमर्स कमपनियों के कारोबार पर असर डाल सकता है वाइबरेंट गुजरात समिट में खुद मुकेश अमबानी ने इकॉमर्स सेक्टर में कारोबार शुरू करने का एलान किया मुकेश अमबानी प्रभावशाली तरीके से इकॉमर्स सेक्टर में कदम रखने जा रहे है रिलाइंस के इकॉमर्स कारोबार की शुरूवात गुजरात से होगी जीओ और रिलाइंस रिटेल के ने इकॉमर्स प्रोजेक्ट से गुजरात में 12 लाग दुकानदारों को फायदा होगा पूरी प्लैनिंग के साथ रिलाइंस इकॉमर्स कारोबार में हाथ अजमाने जा रही है रिलाइंस एक ऐसा प्लैट्फरम तयार करेगी जो छोटे दुकानदारों और ग्रहकों को आपस में जोडेगा रिलाइंस फैशन से लेकर फूड तक और इलेक्ट्रोनिक से लेकर फायनिशल सर्विस तक सभी सेवाए अपने एकॉमर्स प्लैट्फरम पर उपलत कराएगी सिर्फ इतना ही नहीं इस प्लैट्फरम पर एडवर्टाइजमेंट का भी कारोबार होगा जियो के जरिये रिलाइंस पहले ही 25 करोड से ज्यादा लोगों को जोड़ चुकी है मुकेशंबानी इकॉमर्स कारोबार को बढ़ाने के लिए शहरों और गामों में फैले 5000 जियो पॉइंट्स का इस्तमाल करेंगे जियो के नेटवर्क के सहरे रिलाइंस की पहुँच उन लोगों तक भी होगी जिन्होंने कभी ऑनलाइन शॉपिंग नहीं की थी जियो का 5G नेटवर्क सर्विस देने के लिए पूरी तरह तैयार है जियो की 5G सर्विस शुरू होने से कंपनी के e-commerce कारोबार को भी फायदा होगा गुजरात रिलाइंस की जन्म भूमी और कर्म भूमी रही है इसलिए कंपनी ने e-commerce कारोबार शुरू करने के लिए गुजरात को ही चुना है आने वाले दिनों में रिलाइंस का गुजरात में 10 लाख लोगों को रोजगार देने का प्लैन है मुकेश अमबानी के e-commerce कारोबार में उतरने के फैसले से फ्लिपकार्ट और Amazon जैसी कंपनियों के लिए आने वाले दिन मुश्किल भरे हो सकते है